Hey guys, welcome to the new video. दोस्तों स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का फिर से आज की इस नए वीडियो पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपका DemataCount किसी बैंक के अंदर है और आप अपने शेयर्स को किसी और DemataCount, अ, बैंक में, अ, ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो आप कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हो। दोस्तों की आज के टाइम में ट्रेडिंग सभी कोई करते हैं, सबको पता है कि ट्रेडिंग का महत्व अभी क्या है। जो लोग शॉर्ट टाइम के लिए या फिर लॉन्ग टाइम के लिए भी मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो ट्रेडिंग ज़रूर करते हैं। ट्रेडिंग आप शॉर्ट टाइम के लिए भी कर सकते हो, कोई शॉर्ट फंड लेके आप इंटरडे कर सकते हो। आज आपने लिया है किसी फंड को और किसी शेयर्स को आपने आज खरीदा है और आप उसको कल बेच सकते हो या आने वाले टाइम में जब उसकी वैल्यू बढ़ती है तो, अ, जो है आप उसको सेल कर सकते हो। तो ये तो दोस्तों ये बेसिक है, आप सभी को पता होगा जो भी लोग शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं। आज का जो है मेन मुद्दा ये है कि अगर आपका जैसे एग्जांपल क्या होता है कि आपको पता है कि जितने भी बैंक्स हैं नॉर्मली वो सारे DemataCount खोलते हैं क्योंकि सबका जो है डीमेट का यहाँ पे वो होता है, तो अकाउंट जो है ओपन करते हैं। आप जब भी सैलरी अकाउंट खोलते हो या फिर सेविंग अकाउंट खोलते हो तो बैंक आपको जो है थोड़ा सा फोर्स करता है कि आपको साथ में DemataCount भी खुलवा लो और ये जो है इतना ब्रोकरेज चार्जेस है, इतना है। तो उस टाइम क्या होता है, इनिशियली हम DemataCount ओपन करवा लेते हैं। लेकिन दोस्तों जब हम अच्छे तरीके से अगर हम ट्रेडिंग करते हैं तो हमें पता चलता है कि जो भी मार्केट में जैसे कि एन बी एफ सीज़ के टाइप हो गए, जैसे कि अपना ज़ेरोधा हो गया, ऑनलाइन ब्रोकरेज की हम बात करते हैं, ग्रो ऐप हो गया, अ, जैसे एंजल ब्रोकिंग हो गया, ये काफ़ी कम जो है यहाँ पे ब्रोकरेज चार्ज यहाँ पे होता है। तो बात ये आती है कि दोस्तों हमने बैंक के अंदर अपना अकाउंट खुलवा रखा है तो हमारे पास जो है वहाँ पे शेयर्स पड़े हुए हैं, तो शेयर्स को आप ट्रांसफ़र कैसे करोगे? क्योंकि हो सकता है मे बी आपने जो शेयर्स परचेस किए हैं उनकी जो है वैल्यू अभी कम चल रही है मार्केट में, तो आपको टोटली जो है आपको अपना क्लोज नहीं करना है DemataCount, क्योंकि आपको अपना जो है डीमेट आगे रन करना है या फिर उसको इन्वेस्टमेंट के तौर पर देखना है, लेकिन यहाँ पे बैंक आपसे ज़्यादा चार्जेस कर रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं एक, अ, जो है बात करने वाला हूँ कि जैसे एग्जांपल अगर आपका, अ, बैंक अकाउंट या DemataCount जो है आईसीआईसीआई बैंक के अंदर है, स्पेशली मैंने ये वीडियो जो बनाया है वो आईसीआईसीआई बैंक के लिए ही बनाया है कि आईसीआईसीआई बैंक के अंदर अगर आपका DemataCount है उसको आप अगर किसी और किसी भी जैसे कि एंजल ब्रोकिंग हो गया, ग्रो ऐप हुआ या फिर जैसे कि अपना रेलिगेयर हो गया, इस तरह कहीं पे भी आप अगर ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हो। देखो दोस्तों इसका जो है ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों प्रोसेस होता है, लेकिन अभी के टाइम में सबसे ईजीएस्ट प्रोसेस जो होता है जो बैंक फॉलो कर रहा है, खासकर आईसीआईसीआई बैंक, क्योंकि आपको पता है कि ये जो सबसे बड़ी प्राइवेट बैंक्स है तो यहाँ पे सारा कुछ जो है प्रोसेस ऑनलाइन और काफ़ी फास्ट एंड सिक्योर यहाँ पे होता है। तो दोस्तों क्या करना है आपको, सिंपल टू स्टेप फॉलो करना है इसके लिए, और आपके जो है डीमेट सारे जो है जितने भी आपको, अ, शेयर होल्डिंग्स है वो यहाँ पे ट्रांसफ़र हो जाएंगे किसी और भी, अ, अ, जहाँ पे आपका अकाउंट है, जैसे कि, जैसे कि हो गया ग्रो ऐप या फिर एंजल ब्रोकिंग में। तो दोस्तों क्या करना है आपको, एग्जांपल अगर मेरा अकाउंट ग्रो ऐप के अंदर है और मुझे अपने सारे शेयर्स जो है आईसीआईसीआई बैंक से ग्रो ऐप के अंदर लाना है, क्योंकि ग्रो ऐप में कोई भी चार्जेस नहीं है, कोई भी हिडन चार्जेस नहीं है, और आईसीआईसीआई बैंक जो है चार्जेस जो है थोड़ा हाई होता है।
तो यहाँ पे आपको दोस्तों क्या करना है, चाहे ग्रो ऐप हुआ, एंजल ब्रोकिंग हुआ, रेलिगेयर हुआ, तो यहाँ पे आपको सी एम आर लेटर होता है। जी हाँ दोस्तों, या इसको सी एम एल बोल लो या सी एम आर बोल लो, क्लाइंट मास्टर लिस्ट होता है या क्लाइंट मास्टर रिपोर्ट करके एक जो है आपका रिपोर्ट निकलता है। आप जहाँ पे भी, जैसे कि अगर आपने ग्रो ऐप लॉगिन किया हुआ है तो आप वहाँ पे हेल्प वाले सेक्शन में जाओगे, आप वहाँ पे आपको ऑप्शन आता है अपने सी एम आर लिस्ट का। तो दोस्तों आपको अपना सी एम आर लिस्ट जो है डाउनलोड कर लेना है। दोस्तों सी एम आर लिस्ट में क्या होता है, बेसिकली आपका जितना भी मतलब जैसे कि अगर आपका अकाउंट ग्रो ऐप के अंदर है तो उसकी सारी डिटेल होती है कि आपका जो है क्लाइंट आईडी क्या है, डी पी I D क्या है, आपने अकाउंट कब ओपन किया है, आपका Dematsharetransfer account में नॉमिनी क्या है और आपका एड्रेस क्या है, ए टू जेड जो भी डिटेल्स होती है दोस्तों वो सारा कुछ जो है मेंशन होता है। अब आपको दोस्तों क्या करना है, आईसीआईसीआई बैंक के अंदर आपको जाना है, आपको डीमेट क्लोजर का फॉर्म होता है, वो डीमेट क्लोजर का फॉर्म आपके आपको अपने बैंक से या फिर ब्रांच एग्जीक्यूटिव से आपको ले लेना है। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख रहे होगे मेरे जो है राइट साइड पे आपको डीमेट क्लोजर का फॉर्म यहाँ पे अटैच दिख रहा होगा। यहाँ पे दोस्तों बेसिक जानकारी होती है, जैसे कि एग्जांपल आपका आईसीआईसीआई बैंक के अंदर आपका Dematsharetransfer account है और एग्जांपल मैं लेता हूँ कुछ शेयर्स हैं जो एलआईसी के शेयर्स हैं। तो दोस्तों क्या करना है कि आप जहाँ पे ट्रांसफ़र कर रहे हो, क्योंकि मानो आपको ये ध्यान रखना है कि जो ग्रो ऐप है वो किस पे रन होती है, मतलब वो Csdl के अंदर जो है आपका वो है ऑर्गेनाइज्ड है या फिर आपका Nsdl के अंदर है। दोस्तों दोस्तों Csdl और Nsdl जितनी भी कंपनियां होती है, चाहे जो भी जैसे कि हम जिसके थ्रू हम ट्रेडिंग करते हैं वो Csdl या Nsdl के अंदर जो है रजिस्टर्ड होती है। दोस्तों जो है Nsdl है वो 14 डिजिट का यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर प्रोवाइड करता है और Csdl जो है वो आपको 16 डिजिट का अकाउंट नंबर यहाँ पे आपको प्रोवाइड कराता है। तो दोस्तों Nsdl में क्या होता है कि आप देखो कि आपका जब भी अकाउंट नंबर जो चालू होता है वो जीरो वन से स्टार्ट होता है और Csdl का अकाउंट नंबर I N से शुरुआत होती है। शुरुआत के 8 डिजिट, जैसे कि I N three zero three zero two eight example की मैं बात करता हूँ, वो जो होता है दोस्तों डी पी I D उसे बोलते हैं शुरुआत के 8 डिजिट को, और उसके बाद के 8 डिजिट को जो है क्लाइंट आईडी बोला जाता है। तो आप जब आईसीआईसीआई बैंक का डीमेट क्लोजर फॉर्म लोगे तो वहां पे डिटेल्स ये पूछा जाएगा आपसे कि आप अपना कितना शेयर्स जो है ट्रांसफर करना चाहते हो, टोटल आपको डाल देना है, इतने शेयर्स हैं, इतनी उसकी वैल्यू है, और उनका जैसे कि आप ग्रो ऐप में ट्रांसफर करना चाहते हो तो ग्रो ऐप का क्लाइंट आईडी क्या है, डी पी I D क्या है, वो बेसिक डिटेल आपको यहाँ पे फिल कर देनी है। उसके बाद नीचे आपको साइन करना है और अपने साथ में अपना पैन कार्ड अटैच करना है। ये काफ़ी बेसिक चीज़ है, ये काफ़ी इजीली आप जो है विद इन टेन मिनट्स के अंदर आप जो है बैंक जाके इस चीज़ को प्रोसेस कर सकते हो। तो दोस्तों जैसे आप रिक्वेस्ट देते हो तो बैंक इसको जो है एक सर्विस रिक्वेस्ट आपका नंबर जनरेट होता है और बैंक इसको प्रोसेस करता है। दोस्तों बैकएंड लेवल पे क्या होता है कि दोस्तों आपका सारे शेयर्स जो होते हैं, जैसे कि आईसीआईसीआई बैंक से प्लेस होके ये आपका ट्रांसफर होके आपका ग्रो ऐप में आ जाता है। तो काफ़ी इजी प्रोसेस है, जैसे कि ये पर्सनली मैंने इसको किया है हाल फिलहाल के टाइम में, और मिनिमम मैक्सिमम टू डेज़ के अंदर जो है मेरे सारे शेयर्स जो है ग्रो ऐप के अंदर ट्रांसफर हो गए हैं। और इसके लिए कोई भी चार्जेस आपको नहीं देना होता है, बिल्कुल फ्री सर्विस होता है। और दो दिन में आपका आईसीआईसीआई बैंक का Dematsharetransfer account भी क्लोज हो जाएगा, साथ में सारे शेयर्स आपके ग्रो ऐप में या फिर जहाँ पे भी आप ट्रांसफर करना चाहते हो, जैसे कि मैंने आपको बताया कि अपना रेलिगेयर हुआ या फिर एंजल ब्रोकिंग हुआ, वहाँ पे ट्रांसफ़र हो जाएंगे। तो दोस्तों ये वीडियो जो था एक्चुअली वो सिर्फ आईसीआईसीआई बैंक के लिए था। हालांकि मैक्सिमम जो भी बैंक्स होते हैं उनका प्रोसीजर यही होता है। जो डिफरेंट होता है वो दोस्तों एक फॉर्म होता है। ये जो दोस्तों मैंने आपको प्रोसेस बताया ये एक ऑनलाइन प्रोसेस है जो कि बैंक अब फॉलो करती है क्योंकि ये काफ़ी फास्ट होता है। ऑफलाइन की दोस्तों बात करते हैं तो आपको जो है एक लिस्ट होता है जिसको हम बोलते हैं, ये एक शीट होती है, डीपी शीट होती है, जिसके अंदर जो है कस्टमर की सारी डिटेल्स होती है, वो आपको जो है फिल करनी होती है। वो काफ़ी एक्चुअली लेंथी प्रोसेस होता है, उसमें जो है आपको हर एक जगह से साइन कराने होते हैं, मतलब एक लंबा प्रोसेस फॉलो उसमें करना पड़ता है। तो दोस्तों अगर आपका दोस्त अकाउंट आईसीआईसीआई बैंक के अंदर है और आप किसी अन्य जगह पे जो है अपना शेयर ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो काफ़ी ईजी प्रोसेस है, इसको फॉलो जरूर करें। दोस्तों अगर आपको वीडियो से कुछ भी हेल्प मिली है तो प्लीज़ वीडियो को जो है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।